पूछताछ के बहाने Kejriwal को बुला लो और उसे गिरफ्तार कर लो ताकि मैं लोकसभा चुनाव में प्रचार ना कर पाऊं।
दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal को आज यानी चार जनवरी को अरेस्ट किया जा सकता है, ऐसा आम आदमी पार्टी की ही नेता आतिशी का दावा है। इसके बाद आज सुबह से ही आम आदमी पार्टी के तमाम नेता राउज एवेन्यू कार्यालय पर इकट्ठा होने लगे हैं। वहीं दिल्ली पुलिस ने Kejriwal के घर को चारों तरफ से बंद कर दिया गया है। उनके घर पर जाने के सभी रास्तों को भी दिल्ली पुलिस ने बंद कर दिया। Kejriwal के घर से अब तक क्या क्या अपडेट्स आए हैं, पूरा मामला क्या है, आइए विस्तार से समझते हैं। पहले तो ये समझिए कि बात मुख्यमंत्री की गिरफ्तारी तक आखिर पहुंची कैसे। ईडी शराब नीति मामले में अब तक Kejriwal को तीन बार समन भेज चुकी है। पहला समन उन्हें पिछले साल दो नवंबर को भेजा गया था और उनसे पूछताछ के लिए पेश होने को कहा गया था। दूसरी बार इक्कीस दिसंबर को और फिर दो हज़ार चौबीस यानी इसी साल तीन जनवरी को बुलाया गया, लेकिन वो जांच एजेंसी के सामने पेश नहीं हुए। Kejriwal ने लिखित जवाब भेजकर समन पर सवाल खड़े किए। तीनों ही बार उन्होंने ईडी के नोटिस को भाव नहीं दिया। अब तक शराब नीति के कथित घोटाले में डिप्यूटी सीएम मनीष सिसोदिया, राज्यसभा सांसद संजय सिंह और संचार प्रभारी विजय नायर को गिरफ्तार किया जा चुका है। तीन जनवरी को देर रात आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव संगठन संदीप पाठक ने एक पोस्ट पर लिखा कि खबर आ रही है कि ईडी दिल्ली सीएम के घर पर छापा मारकर उन्हें गिरफ्तार कर सकती है। ऐसी स्थिति में सभी से शांत रहने का अनुरोध है। आम आदमी पार्टी नेता सौरभ भारद्वाज ने भी देर रात पोस्ट में लिखा कि सुनने में आ रहा है कल सुबह मुख्यमंत्री Kejriwal जी के घर पर ईडी पहुंचकर उन्हें गिरफ्तार करने वाली है। आपके वरिष्ठ नेता जैस्मिन शाह ने भी एक पोस्ट में सूत्रों के हवाले से इसी तरह का दावा किया। इंडियन एक्सप्रेस ने दिल्ली पुलिस के सूत्रों के हवाले से बताया कि आप नेताओं के इन पोस्ट्स के बाद ईडी मुख्यालय के बाहर सुरक्षा व्यवस्था की गई है। इस बीच दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने बीजेपी पर Kejriwal को गिरफ्तार करने की साजिश रचने का आरोप लगाया। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा, चुनाव से ठीक पहले उन्हें क्यों बुलाया जा रहा है? केंद्र चुनाव से पहले Kejriwal को गिरफ्तार करने की साजिश रच रहा है। आतिशी ने आरोप लगाया कि ईडी, सीबीआई बीजेपी के हथियार बन गए हैं, जिनका इस्तेमाल विपक्षी नेताओं को डराने धमकाने के लिए किया जा रहा है। इस बीच आम आदमी पार्टी की तरफ से एक पोस्टर भी शेयर किया गया। आरोप लगाया गया कि बीजेपी और ईडी लोकसभा चुनाव से पहले Kejriwal को अरेस्ट करना चाहते हैं। वहीं इस मामले पर बीजेपी के प्रवक्ता गौरव भाटिया ने कहा कि ईडी ने Kejriwal को तीन समन भेजे, लेकिन वो किसी न किसी बहाने से पेश नहीं हुए, जिससे साबित होता है कि वो घोर बेईमान और भ्रष्ट है। वहीं ईडी के सूत्रों ने इंडिया टुडे से जुड़े मनीष पांडे को बताया कि Kejriwal के आवास पर छापेमारी की खबरें अफवाह के अलावा कुछ नहीं है। ईडी ने बताया कि आज ऐसी कोई कार्रवाई की योजना नहीं है। ईडी के शीर्ष सूत्रों ने आगे की कार्रवाई के बारे में जानकारी देते हुए कहा कि अभी Kejriwal के जवाब की जांच चल रही है, इसके बाद चौथा समन जारी किया जाएगा। अब इस मामले पर The Lallantop की नज़र बनी हुई है। जो भी अपडेट आएगा हम आप तक ज़रूर पहुंचाएंगे। बाकी आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। सारी जानकारी मेरी साथी ज्योति ने जुटाई थी। मेरा नाम सोनल है। देश और दुनिया के तमाम खबरों के लिए लल्लनटॉप देखते रहिए। शुक्रिया।